दापाई लाहर बैजू के लिए सारे बंद हुआ करते थे उससे पहले उन्हें अपरेल में पेश होना था लेकिन चुंकि लॉक्डाउन था सम्पूर्ण लॉक्डाउन चल रहा था इस वजह से वो पेश नहीं हो पाए काला हिरन शिकार मामले में अब चुंकि सारे कोट खुलने लगे हैं तो जोदपूर भी बढ़ाए कि उसके जो बड़े कलाकार थे जिसमें खुद सल्मान खान थे फिल्मेटरस तबू थी सैफ अली खान थे और भी बहुत सारे नाम इसमें हैं जो उस वक्त मौजूद थे सुनाली बेंद्रे थी और नीलम थी यह सारे आरूप ही बनाए गए गए तो एक बार अब फिर से इस पूरे मामने में मुश्किल सल्मान खान के बढ़ सकती है पांक साल की सजा मिली थी साल 2018 में सल्मान खान को अगर आपको याद हो तो उन्हें जेल में भी बिताना पड़ा था पांच तिन और उसके बाद वो वहां से छूट कर आये थे तक्रिबन एक हपते क वक्त विदाना पड़ा था उन्हें जेल में इस पूरे मामने में कब-कब सल्मान खान के खलाफ आक्शन हुआ है या जेल याना पड़ा साल 1998-2006 और 2007 में सल्मान खान पहले ही जेल जा चुके है और ये ऐसा मामना बन गया है कि पीच्छा छोड़ने का नाम ही नहीं नहीं उनके खलाब पाच मामने इस वक्त काला हिरन शिकार मामने से कोट में मौझूद है क्योंकि कई लोगों ने शपत पत्र दिया, कई लोगों ने और भी तरह के केस किये क्योंकि जो बिस्नोई समाज है वो काला हिरन को बहुत पवित्र मानता और उसमें ये कहा जाता है कि 1998 से लेकर अब तक 22 साल मामले को बज़ा चुके हैं लेगिन सलमान खान की मश्किल कम नहीं हो रही है एक भार फिर से वो कोर्ट के सामें पेश होंगे और इस बार क्या होता है सलमान का क्या फिर से उन्हें जेल जाना पड़ेगा या फिर से उन्हें कुछ रहत क्यूमीद नज अदर आ रही है देखना होगा जब सल्मान खान कोर्ट में पेश होगी